मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखिए। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2024 में Chhath Puja Kab hai? 7 Ya 8 नवंबर को। पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है? पूजा विधि क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदी पंचांग के अनुसार छठ पूजा का पर्व दिवाली से ठीक छः दिन बाद मनाया जाता है, जो चार दिनों तक चलता है। ऐसी मान्यता है कि छठ पूजा करने से पति की दीर्घायु होती है और संतान सुख व पुत्र की प्राप्ति होती है। यह पर्व मुख्य रूप से चार दिनों तक चलता है, जो छठ पर्व के पहले दिन नहाय खाए होता है। इसकी शुरुआत कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि से होकर कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को इसका समापन होता है। इस दिन स्नान आदि करने के बाद घर की साफ सफाई की जाती है और सात्विक भोजन ग्रहण किया जाता है। और छठ पर्व के दूसरे दिन खरना या लोहंडा कहलाता है, जो कि छठ पूजा का दूसरा दिन होता है। इस दिन कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि होती है और इस दिन निर्जल व्रत की शुरुआत होती है, यानी इस दिन व्रत रखने वाले व्यक्ति जल ग्रहण नहीं करता है। इस दिन सायंकाल के समय छठ मैया का प्रसाद बनाया जाता है और छठ पर्व के तीसरे दिन डूबते हुए संध्या के समय सूर्य देव को अर्घ दिया जाता है। चौथे दिन यानी सप्तमी तिथि को प्रातःकाल सूर्य देव को अर्घ देने के बाद व्रत का पारण किया जाता है। अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं। अब आपको बता दें कि वर्ष 2024 में छठ पूजा 7 नवंबर दिन गुरुवार को मनाया जाएगा। षष्ठी तिथि शुरू होगी 7 नवंबर 2024 को रात्रि बारह बजकर इकतालीस मिनट पर। षष्ठी तिथि समाप्त होगी 8 नवंबर 2024 को रात्रि बारह बजकर चौंतीस मिनट पर। शाम को अर्घ देने का समय है 7 नवंबर पाँच बजकर इकतीस मिनट पर। सुबह का अर्घ देने का समय है 8 नवंबर छः बजकर अड़तीस मिनट पर।